देश के लिए खुद सूर्थि ये नहीं है। देश में सब लोग मिलकर काम करना चाहिए। वना आपके साथ एक आदमी से घड नहीं समहलता देश क्या समलेगा सत्ता पक्ष विपक्ष को पूरी तरीके से खत्म करना चाहती है लेकिन ऐसा होने वाला बिलकुल भी नहीं है ये बोल है वी आईपी सुप्रीमो और बिहार सरकार के पूर्व मंत्रे मुकेश सहनी का जो इ नितीश हुमार को लेकर कई बड़ी बाते कहीं तरसल मुकेश सहनी सासाराम पहुचे जाओ उन्होंने विपक्ष को लेकर कई बड़ी बाते कहीं और कहा कि सत्ता पक्ष जो ये चाहती है कि वो विपक्ष को पूरी तरीके से खत्म कर दे लेकिन ऐसा होगा नहीं अचल बिह शारी वाजपई को विपक्ष की तीसरी आख माना जाता था तो भला ये अभी कैसे संभव है मुगेश जैनी ने क्या कुछ कहा सासाराम पहुचकर मुक्षी मंत्र इनिती शुमार को लेकर बिहार की मागजबंदन की सरकार को लेकर और किस तरीके से उन्होंने बीजेपी पर बड़ा निशाना साधा है क्या कुछ कहा है छोड़ जाते उनकी पूरी बातों के साथ से जुर रहे हैं उनके उमीद पर मैं खाड़ा हो रहा हूं तो अभी हम लोग संघर्स कर रहे हैं काम कर रहे हैं निश्चित तोर पर 24 में चुनाब होगा तो गठवंदन की राजिनी तभी देश में हो रही है हम भी गठवंदन करेंगे लेकिन हम नॉम्बर पर डिसिजन करेंगे एक दर साल में जो विवर इनके साथ शोचेंगे जाने का अगर व अच्छा का नहीं कि तो तो मतलु जो अगृट करेंगे करेंगे अपने लोगों को जाग रूख करेंगे और आज बाबा साब का जेंति है तीस अफसर पर आज केमूर जिला में कार्च करम है तो वहाँ पे जा रहा हो कि आज हमारे बाबा साब ने बहुत कुछ हम लोगों को दिया है उसको प्रियास में तो यह बात सही है कि देश में विफक्ष जो गए गर प्रियास कर रहें कि विपक्ष को अगर मजगुत करने के लिए तो निशित और बे आच्छा काम कर रहे है क्योंकि जो सरकार सरकार अपना काम काम कर रहे हैं जन्ता के बीच में रखेंगे और क्या गलत कर रहे हैं या क्या काम नहीं कर रहे हैं ये काम विपक्च का होता है और विपक्च जो है वो अटल जी कहा करते थे कि विपक्च जो है हमारी तीसरी आँख होता है जो हम नहीं देख पाते हैं वो हमें विपक्च दिखाते हैं लेकिन आज के समय में ये मान लिज अजादी के 75 साल बाद अपने पैर पे खड़ा हुए और चार वो विधायक बनाया और आपने देखा कि किस तरीके से विधायक को लोगों ने खरीद लिया पाटी को तोड़ दिया तो देश के लिए खुबसूरती यह नहीं है देश में सब लोग मिलकर काम करना चाहिए एक बेक्ती से एक घर नहीं समालता वो देश क्या समाल लेगा तो इसलिए पूरे देश में बहुत सारे नेता होना चाहिए बहुत सारा पाटियां होना चाहिए सरकार होना चाहिए विभक्ष होना चाहिए और यह काम अभी के तायम में खास करकर नहीं दिख रहा है और यह काम माने मुखपंते में 30 कमार जी करें, अच्छा काम करें, मैं तो मानता हूँ कि अच्छा काम करें, बिपक्षों भी मजबुत होना चाहिए.